हेलो फ्रेंट्स क्या निश्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंट्स यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए रैट कलर के सब्सक्राइब पड़िन पर क्लिक करना बिल्कुल न भूलें इसके साथ ही आप वैल की आइकन को भी दबाईए ताकि जब भी मेरे चैनल पर नया वीडियो आए तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुचे तो चलिए फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताती हूँ सिर्दर्द होने के पीछे क्या कारण होते हैं वैसे तो सिर्दर्द एक बहुती कॉमन सी प्रावलम हो गई है आज के समय में काफी सारे ऐसे लोग होते हैं जो की सिर्दर्द की समस्या से परिसान होते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिने की सिरदर्द होता है और वैं regular हलका हलका उनके सिर में बना रहता है जिससे उने काफी परिशानी होती है तो आखिर इस समस्या के पीछे क्या कारंग होते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हैं तो इसका जो सबसे पहला आपका तनाव में होना यदि आपके सरीर में और मन में तनाव है तो इससे आपके सिर में दर्द की समस्चा जो है वह काफी जल्दी बन जाती है और हमेशा लंबे समय तक बनी रहती है इसका जो दूसरा कारण होता है वह होता है मन और सरीर की ठकावट दिन भर घर का काम करते करते आप office work करते करते बहुत ज़्यादा परिशान हो जाते हैं और ऐसे में आपको अपने लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पाता है आप बिल्कुल relax नहीं कर पाते हैं mentally तरीके से तो इस बज़ए से भी आपके सिर में हमेशा दर्द बना रहता है आपके सिर में आपको ह मेशा भारीपन महसूस हो सकता है इसके साथ ही यदि आप बहुत जादा फिजिकल एक्टिविटीज कर लेते हैं सारीरिक वर्क कर लेते हैं और परियाप नीन नहीं लेते हैं तो इस बज़े से भी सिर में दर्द की समस्या सुरू हो जाती है इसके साथ ही आपका यदि सारीरिक तंत्र आसंतुलित है तो इससे भी आपके सिर में दर्द होना सुरू हो जाता है जैसे कि आपने अगर कभी ध्यान दिया होगा कि आपका पेट खराब होता है तो आपका सिर जो है भारी लगने लगता है और आपके सिर में दर्द होने लगता है हमारे सरीर के जो अंग होते हैं वे एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं इसलिए एक अंग में किसी भी प्रकार का आसद्दलन होता है तो इसका जो प्रभाव होता है वैं आपके सरीर के दूसरे हिस्सों में भी पड़ता है तो कई बार इस वजह से भी आपके सरीर में आपके सिर में दर्द होना सुरू हो जाता है इसके साथ ही यदि सिर की जो नलिकाएं होती है बलड फ्लो करने वाली कोसिकाएं होती है यदि उन में रक्त का जो फ्लो है वह सही तरीके से नहीं हो पाता है रक्त सही तरीके से प्रवाह नहीं होता है तो इस बज़े से भी सिर दर्द जो है वह सुरू हो जाता है और आपको तो काफी दिक्कत होती है, इसके बाद जो एक काफी मुखे कारंग होता है, जो की होता है आप पर आप नींद लेना, यदि आप लंबे समय तक काम करते हैं, बीच में ब्रेक नहीं लेते हैं, तो आपके सिर में दर्द की समस्चे होती है, इसके अलाबा साथ से आठ गंटे की नीन जो कि आपके लिए बहुती जरूरी होती है यदि आप इतनी नीन पूरी नहीं करते हैं तो इस वज़े से भी आपके सिर में दर्द जो है वह सुरू हो जाता है इसके अलावा कुछ और ऐसी चीज़े होती हैं जैसे कि गलत मौसा में गलत चीज़े खा लेना अपने सरीर की प्रकृति के अनुकूल चीज़े खाना या फिर प्रतिकूल चीज़े खाना इस तरह से जो चीज़े आपके सरी को सूट नहीं करते हैं आप इस तरह की चीज़े खा लेते हैं जादा गर्म तासीर की चीज़े खा लेते हैं तो इस बज़ए से भी सिर्द की समस्या जो है वे शुरू हो जाता है इसके साथ ही जरूरत से ज़्यादा सोचना जो कि बहुत ही बड़ा कारण होता है सिर में दर्द होने का कुछ लोगों को प्राबलम होती है ओवर थिंकिंग की ये बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं तो इस बज़े से भी इनके सिर में दर्द की समस्चा जो है वे सुरू हो जाती है तो दोस्तों ये सारे कारण होते हैं सिर में दर्द के उमेद करती हूँ कि यह जानकार्य आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकार्य आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके